हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? होप करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आप लोग का ट्रेडिंग यहाँ पे बहुत ही अच्छा चल रहा होगा। तो चलिए दोस्तों, कल का डेट है 5 मार्च और यहाँ पे कल banknifty में क्या कुछ हो सकता है वो यहाँ पे हम लोग यहाँ पे एनालिसिस करेंगे, ठीक है। तो चलिए, अगर आज का अगर आज आज का अगर आप डेट देखोगे तो आज 4 मार्च था, ठीक है। banknifty बहुत ही अच्छा यहाँ पे क्लोजिंग दिया है। प्रीवियस जो अपना कैंडल है तो उसके क्लोजिंग से अगर देखा जाए तो हम लोग को प्लस 182 पॉइंट्स का यहाँ पे क्लोजिंग देखने को मिला है, ठीक है, जो कि बहुत अच्छा मोमेंटम यहाँ पे लास्ट में मार्केट किया है, ठीक है। आज दोनों साइड मोमेंटम किया है, वो मैं बाद में बात करूंगा, लेकिन डेली टाइम फ्रेम पे अगर आप चेकआउट करोगे तो हमारे लिए जो अब मेजर जो रेजिस्टेंस जो रहेगा ना वो यही रेजिस्टेंस रहेगा, ठीक है। क्योंकि आप अगर देखोगे यहाँ से तो एक यहाँ पे हमारा ट्रेंड लाइन आ रहा था, ठीक है, एक ट्रेंड लाइन, एक बहुत ही अच्छा एक हमारा यहाँ पे ट्रेंड लाइन, चलिए ये ठीक है, एक बहुत ही अच्छा हमारा ट्रेंड लाइन आ रहा था और ऑलमोस्ट अगर देखेंगे तो ट्रेंड लाइन का देखिए यहाँ पे ब्रेकआउट हो गया है, ठीक है। तो ब्रेकआउट हुआ है। अब यहाँ पे ये देखना है कि ये डेली टाइम फ्रेम पे तो ब्रेकआउट तो यहाँ पे किया है, लेकिन banknifty जाता किस लेवल पे है पहले और कहाँ से रिट्रेस्ट रिट्रेस्ट में रिटेस्ट करता है मार्केट, ठीक है। मान लीजिए कि मार्केट अगर यहाँ से अगर आप नीचे से देखोगे, यहाँ से अगर ऑलमोस्ट अगर मार्केट को अगर देखोगे तो ऑलमोस्ट यहाँ पे 1800 पॉइंट का करेक्शन हो गया है, जो कि मैंने Analysis Video में भी, शॉर्ट वीडियो में भी आप लोग को बताया था, ठीक है। तो यहाँ से जो ब्रेकआउट जो हुआ है ना, तो मार्केट यहाँ पे हो सकता है कि 500-600 पॉइंट का एक करेक्शन करे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे break of structure higher higher के फॉर्म में यहाँ पे मार्केट इस जगह पे आ जाए, जो कि इसका जो मेजर हमारा ये रेजिस्टेंस दिख रहा है, ठीक है। प्राइस एक्शन पे अगर आपको काम करना है ना तो आपको बहुत सिंप्लिसिटी रखना पड़ेगा, छोटे-छोटे चीज़ों को समझना पड़ेगा, ठीक है। एक पॉइंट, दो पॉइंट ऑलमोस्ट यहाँ पे ट्राई करने गया, यहाँ पे रिजेक्शन, ठीक है। ये फोर्थ टाइम यहाँ पे ब्रेकआउट मेरे को लग रहा है कि banknifty ने यहाँ पे दे दिया है, ठीक है। और यहाँ पे देखोगे तो साइकोल आज का जो यहाँ पे हाई भी जो लगा है ना वो 47,523, तो हमारा 47,500 का ये लेवल अपना ओपन हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखना है हम लोगों को इंट्राडे में कि यहाँ पे 47,500 के आसपास मार्केट जब भी जा रहा है तो क्या सस्टेन कर रहा है, ये इंपॉर्टेंट यहाँ पे देखना है अब हम लोगों को, ठीक है। चलिए अब मैं बात करता हूँ, क्योंकि यहाँ से ये निकलेगा तो ये रेजिस्टेंस पे ही अब मार्केट यहाँ पे आ सकता है, जो कि अगर आप निफ्टी 50 की अगर मैं बात करूँ तो निफ्टी 50 अपने ऑल टाइम हाई पे चल रहा है, ठीक है। चलिए अब मैं आप लोग को 50 मिनट के टाइम फ्रेम पे यहाँ पे दिखाता हूँ कि आप लोग यहाँ पे 15 मिनट पे ट्रेड कैसे करेंगे, ठीक है।
और दोस्तों आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ कि देखिए अगर आपने मेरा टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो आप जाकर टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन करिए, जो कि मैं यहाँ पे क्लियर सारा कुछ यहाँ पे मैं दे देता हूँ, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आज का मार्केट यहाँ से मैंने मैसेज दिया था, ठीक है, यहाँ से मैंने दिया था मैसेज, ठीक है। फिर मैंने बोला वेट फॉर परफेक्ट सेटअप, उसके बाद मैंने बोला कि क्रिएट करिए वॉच लिस्ट, ठीक है, 47,300 का सी और पी, मतलब दोनों को वॉच लिस्ट में आप ऐड करिए। फिर मैंने यहाँ पे बोला 47,300 का पी बाय टीजीटी 380 मैंने बोला, ठीक है। नौ बजकर चालीस मिनट में सेकंड टारगेट मैंने 400 दिया, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं 47,400 का पी बाय टीजीटी 47,350। जब मार्केट ऊपर गया तो फिर से मैंने बोला कि 47,400 का पी को बाय करो, ठीक है। उसके बाद हमारा सारा यहाँ पे टारगेट यहाँ पे डन हुआ, ठीक है। फिर अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे मैंने बोला कि एस एल सैंतालीस हज़ार दो सौ अस्सी का लगाकर राइड करना है कॉल में तो कर सकते हैं। टारगेट मैंने 47,450 दिया, जो कि 47,450 ईजिली मार्केट में देखने को यहाँ पे मिल चुका, ठीक है। चलिए आप 50 मिनट के टाइम फ्रेम पे यहाँ पे देखेंगे, है ना, 50 मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर आप देखोगे ना तो ये हमारा, ये हमारा एक मेजर रेजिस्टेंस रहने वाला है, यही हाई हमारा एक रेजिस्टेंस रहेगा, ठीक है। मार्केट यहाँ पे एक बार टेस्ट किया है, ठीक है, दूसरी बार यहाँ पे टेस्ट करने आया है मार्केट, ठीक है। सेल हम लोग को अगर करना रहेगा तो इसके नीचे ही यहाँ पे सेल करिएगा। ये लो हमारा एक मेजर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे देखिए काफ़ी ज़्यादा प्राइस एक्शन यहाँ पे बना के मार्केट यहाँ पे ऊपर गया है। तो मार्केट अगर ऊपर से अगर नीचे अगर आता है ना, है ना, नीचे अगर आता है तो ये देखना इंपॉर्टेंट है कि अपना जो ये जो प्रीवियस जो क्लोजिंग है, ये प्रीवियस जो क्लोजिंग है, क्या इसके ऊपर यहाँ पे मार्केट सस्टेन करता है, ठीक है। अगर सस्टेन करके ब्रेकआउट दिया तो ये हाई फिर से टेस्ट करेगा, अगर ब्रेकडाउन किया इसके नीचे क्लोजिंग दिया तो फिर एक डाउनसाइड का एक यहाँ पे ट्रेड यहाँ पे बन सकता है, ठीक है। चलिए दोस्तों banknifty तो आप यहाँ पे समझ गए होंगे बहुत अच्छे से, है ना। एक बार मैं फिर से आप लोगों को यहाँ पे रिवाइज थोड़ा कर देता हूँ। हमारा जो मेजर जो यहाँ पे रेजिस्टेंस रहने वाला है ये हाई रहने वाला है, ठीक है। और हमारा एक, हमारा ये वाला एक मेजर इंट्राडे का ये सपोर्ट, ये यहाँ पे ये एक सपोर्ट ले सकता है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे banknifty लेवल टू लेवल मैं आप लोग को बता देता हूँ, कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेशन यहाँ पे हुआ है। तो banknifty अगर यहाँ पे देखा जाए तो अगर अपसाइड, अपसाइड का अगर मैं बता रहा हूँ, ठीक है, तो अगर banknifty अपसाइड अगर trade forty seven thousand five five five, पाँच सौ पचपन का अगर ब्रेकआउट मिलेगा तो आप इजीली फर्स्ट टारगेट यहाँ पे लेंगे forty seven thousand six one one and second target यहाँ पे लेंगे forty seven thousand सेवन वन वन, ये दो टारगेट के लिए आप यहाँ पे जा सकते हो। ये अगर हाई निकालेगा banknifty तो, अगर डाउन साइड अगर आप ट्रेड अगर आपको करना रहेगा ना तो आप यहाँ पे, हाँ ठीक है, आप यहाँ पे डाउन साइड का मैं बता देता हूँ, forty seven thousand three one one के नीचे अगर मार्केट यहाँ पे कंटिन्यूअसली अगर आता है तो आप पहला टारगेट, फर्स्ट टारगेट आप इजीली यहाँ पे ले सकते हैं forty seven thousand two hundred one one and second target आप ले सकते हैं forty seven thousand zero five five, ठीक है। ये दो टारगेट का के लिए आप इजीली banknifty में बैठ सकते हैं, है ना। अगर फ्लैट अगर ओपनिंग होता है तो हम लोग को बहुत अच्छा मोमेंटम अपसाइड या डाउन साइड मिल सकता है। अगर बहुत ज़्यादा मार्केट यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग होता है तो हम लोग प्राइस एक्शन पे काम करेंगे। अगर बहुत ज़्यादा गैप अप ओपनिंग होता है banknifty, है ना, तो भी हम लोग यहाँ पे प्राइस एक्शन पे काम करेंगे। और प्राइस एक्शन अगर हायर हायर का फॉर्मेशन कर रहा है तो हम लोग अप का ट्रेड यहाँ पे देखेंगे। अगर यहाँ पे लोअर लोअर का फॉर्मेशन यहाँ पे कर रहा है तो हम लोग यहाँ पे डाउन का फॉर्म यहाँ पे ट्रेड को देखेंगे। और जैसा जो रहेगा मैं अपने टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।